हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है Abdul Ahad और आप देख रहे हैं ChemoPedia With Hasnain। तो आज मैं आया हूँ एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है एंडोक्राइन ग्लैंड्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यह जानना है कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या होते हैं। ग्लैंड्स दो किस्म के होते हैं, एक होते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स और एक होते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। तो इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि जो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ना, उनके जो हॉर्मोन्स होते हैं उनकी सेक्रीशन के लिए एक सेपरेट डक्ट होती है, एक सेपरेट उनका एक जो है वो डक्ट होती है या फिर एक सेपरेट उनका वे होता है जहाँ से जो है वो सेक्रीट होते हैं या फिर जहाँ से वो अपने टारगेट ऑर्गन तक जाते हैं। तो हमारे पास लेकिन एंडोक्राइन ग्लैंड्स ऐसे ग्लैंड्स होते हैं जिनका कोई डक्ट वगैरह नहीं होती, वो डायरेक्ट जो है वो ब्लड में, ब्लड के साथ जो है वो ब्लड में शामिल होकर अपने टारगेट ऑर्गन तक जाते हैं या फिर वहाँ पर जहाँ पर भी उन्हें वर्क करना होता है वो करते हैं। तो क्या मैंने फ़र्क बताया आपको कि एक्सोक्राइन ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स जिनके लिए एक सेपरेट डक्ट होती है और एंडोक्राइन ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स जिनके लिए एक सेपरेट डक्ट नहीं होती, वो डायरेक्ट ब्लड में शामिल होते हैं। ठीक है, तो पहले हमें यह समझना है कि ग्लैंड क्या होता है। कोई भी एक ऐसा सेल जो सिक्रीशन करे या फिर किसी भी चीज़ को अपने मतलब कोई भी फ्लूइड को सेक्रीट करे, बाहर निकाले, उसे हम क्या बोलते हैं, ग्लैंड बोलते हैं। तो एंडोक्राइन ग्लैंड में आज हम पढ़ेंगे Pituitary Gland. Pituitary Gland की तीन लोब्स होती हैं, anterior lobe, intermediate lobe and posterior lobe. Anterior lobe में हमारे पास पांच हार्मोन आते हैं और इंटरमीडिएट में एक और पोस्टीरियर में दो। पहले ये माना जाता था कि जो हमारा Pituitary Gland होता है वो मास्टर ग्लैंड होता है, वो सारे ग्लैंड को या फिर पूरे बॉडी के ग्लैंड्स को जो है वो कंट्रोल करता है। लेकिन अब हम पढ़ते हैं कि Pituitary Gland को भी कंट्रोल करने वाला एक ग्लैंड होता है जिसे हम हाइपोथैलेमस बोलते हैं। अब Pituitary Gland का हमारा जो पोस्टीरियर लोब होता है, इसमें ये जो दो हार्मोन्स बने हैं, ये जो दो हार्मोन्स हैं ये Pituitary Gland में नहीं बनते, ये हाइपोथैलेमस में बनते हैं और आके कहाँ पर स्टोर होते हैं, Pituitary Gland की पोस्टीरियर लोब में। और ये स्टिमुलेट करते हैं इनके इंटरमीडिएट लोब में एमएसएच को और इन सारे पांचों के पांच हार्मोन्स को। यानी कि इसको Pituitary Gland को कंट्रोल करने वाला कौन सा ग्लैंड है हमारा, हाइपोथैलेमस। तो पहले हम आ जाते हैं एंटीरियर लोब पर। एंटीरियर लोब में हमारा पहला हार्मोन है FSH, follicle stimulating hormone. अब हम इनको दो तरह से पढ़ेंगे। पहला कि इनके टारगेट ऑर्गन्स क्या हैं, यानी कि इनकी जो किन ऑर्गन्स पर ये जो है अपना काम करते हैं, और दूसरा कि इनके काम क्या हैं। पहला एफएसएच हमारा जो है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, इसका टारगेट ऑर्गन होता है गोनेड्स, यानी कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, मेल में टेस्टिस और फीमेल में ओवरीज। तो इसका अब आ जाता है इसका काम क्या होता है। टेस्टिस और ओवरीज में उनके जो है वो रिप्रोडक्टिव जो है वो गैमेट्स बनते हैं, ठीक है। तो ये उनको स्टिमुलेट स्टिमुलेट करेगा कि अपने जो है वो गैमेट्स को जो है वो डेवलप करो या फिर उनकी प्रोडक्शन को स्टार्ट करो। तो हमारा इसका काम यही है। टारगेट ऑर्गन क्या बताया, इसका गोनेड्स और काम क्या है, गैमेट्स की जो है वो प्रोडक्शन करवाना।
सेकंड एलएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इसका काम भी इसके साथ थोड़ा रिलेटेड है। जहां पर एफएसएच जो है वो प्रोडक्शन करवाता है, यहाँ पर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी कि एलएच जो है वो उनकी सेक्रीशन कराता है, ठीक है। यानी कि इस हार्मोन से जो गैमेट्स बनेंगे वो इस हार्मोन की वजह से जो है वो सेक्रीट होंगे, ठीक है। तो हम आ जाते हैं, इसका भी टारगेट ऑर्गन जो है हमारे पास गोनेड्स आता है और वर्क मैंने आपको बताया कि गैमेट्स की सिक्रेशन। तीसरा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये हमारा हार्मोन भी एक कमांडिंग हार्मोन है। कमांडिंग हार्मोन क्या बोलते हैं हम? ऐसे हार्मोन जो खुद काम नहीं करते लेकिन कमांड करते हैं दूसरे हार्मोन्स को। थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स जिसको हम, जिसका टारगेट ऑर्गन हमारा थायराइड ग्लैंड होता है और ये इस कमांड करता है दो और, अ, जो है वो उनको हार्मोन्स को, जिनको हम कैल्सिटोनिन और थायरोक्सिन बोलते हैं। बेसिकली वो हम नहीं पढ़ेंगे, वो थायराइड ग्लैंड में आता है। हम इसका टारगेट ऑर्गन क्या बताया, थायराइड ग्लैंड, और इनका जो है वो ये जो जिनको स्टिमुलेट करता है हार्मोन को वो है कैल्सिटोनिन और थायरोक्सिन। हमारा चौथा हार्मोन जीएच, इसका नाम है जीएच यानी कि ग्रोथ हार्मोन, सोमेटोट्रोफिन हार्मोन, जिसको हम ग्रोथ हार्मोन बोलते हैं। जैसे कि इसके नाम से वाज़ेह है ग्रोथ हार्मोन यानी कि ये ग्रोथ में हेल्प करता है। एक इसके जो टारगेट ऑर्गन्स मैंने बता, मैं बताऊँ आपको कि एक मसल्स, बोन्स और कार्टिलेज, ये चीज़ें इनको, इनकी जो है वो ग्रोथ करवाता है हमारा ग्रोथ हार्मोन। बोन्स इन इनलार्जमेंट हो गई और उसके अलावा हमारे मसल्स की जो है वो ग्रोथ हो गई, वो हमारे ग्रोथ हार्मोन की वजह है, वजह से होती है। और मेल और फीमेल के उन, उनके सेकेंडरी कैरेक्टर्स को डेवलप करता है। जैसे कि मेल्स में अगर मैं आपको बता दूं कि आपकी दाढ़ी मूछें या फिर बियर्ड या फिर मुस्टेच वगैरह जो हो गई वो जो है किसके कंट्रोल में होती है, जीएच यानी कि ग्रोथ हार्मोन के कंट्रोल में आती है। अब एसीटीएच, एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिन हार्मोन, इसका काम क्या होता है? इसका काम भी, ये भी एक कमांडिंग हार्मोन है जो कि एड्रिनल ग्लैंड, हमारी जो किडनी होती है, ये हमारी अगर किडनी है ऐसे बीन लाइक स्ट्रक्चर हम उसको बनाएं, उसके ऊपर ये एक केप टाइप स्ट्रक्चर होता है, ड्राइंग पर मत जाए मेरी, ठीक है। ये जो है वो ग्लैंड होता है, किडनी के ऊपर एक केप की तरह एक ग्लैंड होता है जिसको हम एड्रिनल ग्लैंड बोलते हैं। ये उसको स्टिमुलेट करता है, इसके हार्मोन्स को स्टिमुलेट करता है, यानी कि ये भी क्या है, एक कमांडिंग हार्मोन है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम इंटरमीडिएट लोब पे। इंटरमीडिएट लोब में हमारा आता है एमएसएच, मेलानोट्रोफिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये क्या है? ये एक ऐसा हार्मोन है जो हमारी जो स्किन, आपको पता है कि किसी की स्किन जो है वो डार्क होती है, किसी की लाइट होती है, यानी कि किसी का जो है वो कलर मतलब थोड़ा सांवला होता है या फिर कोई, कोई गोरा होता है, तो उसका जो कंट्रोल होता है वो हमारे पास होता है एमएसएच के पास, यानी कि मेलानो-, मेलानोट्रोफिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन मेलानोसाइट्स को कंट्रोल करता है, जो हमारी स्किन के एक सेल्स होते हैं जो हमारी स्किन को कलर देते हैं, ठीक है।
इसका टारगेट ऑर्गन क्या हो गया, हमारी स्किन हो गई, और इसके जो है वर्क क्या होगा, हमारी स्किन को जो है वो कंट्रोल करना, मतलब उसके कलर को जो है वो, उम, उसका उस पर काम करना। आगे हम आ जाते हैं पोस्टीरियर लोब पे। पोस्टीरियर लोब जिन जिसे मैंने आपको बताया कि ये जो दो हार्मोन्स हैं ये हाइपोथैलेमस में बनते हैं और क्या होते हैं, पोस्टीरियर लोब में स्टोर होते हैं। पहला हमारा कैल्शियम ऑक्सीटोसिन, ये क्या है, जब एक बेबी जो है वो उसकी डेवलपमेंट हो रही होती है एक फीमेल के अंदर, तो क्या हो रहा होता है, वो एक उसकी बॉडी बन रही होती है, आहिस्ता आहिस्ता वो बेबी ग्रो कर रहा होता है। तो क्या होता है, उसके जो मसल्स होते हैं उनमें जिसमें वो होता है, क्या बोलते हैं उसको, जायगोट वगैरह जो होता है, जो एक वो बेबी फॉर्म होता है, तो वहाँ पर उसके मसल्स की जो स्ट्रेस जो उन पर आती है, उस स्ट्रेस को कंट्रोल करना या फिर उनकी उन मसल्स को कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करवाना, वो काम होता है हमारा, अ, ऑक्सीटोसिन का। और हमारा एडीएच, एडीएच जो है, अब आ गया हमारा एडीएच, ठीक है। एडीएच क्या करता है, हमारी किडनी है, आपको पता है कि हमने इससे पहले पढ़ा है कि किडनी में क्या होती है, रीएब्जॉर्प्शन वगैरह होती है नेफ्रॉन्स के ज़रिए। तो उस, ये उस किडनी की जो रीएब्जॉर्प्शन या फिर वाटर की जो उसमें जो भी चीज़ें हो रही होती है रीएब्जॉर्प्शन या फिर, अ, वाटर की जो है कमी हो गई है तो रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा, या फिर ज़्यादा है तो उसको, अ, उसकी एब्जॉर्प्शन नहीं करवाएगा। ये सारा काम जो है वो एडीएच का होता है। तो आज का हमारा लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है। Thank you for watching my video and like and subscribe.